Hello, welcome to my channel. मैंने इस सिंपल प्लेन कुर्ती से, जो कि मुझे काफ़ी टाइट हो रही थी स्लीव से, उससे मैंने ये ड्रेस कैसे बनाई है, चलिए इसका पूरा video देखते हैं। देखिए, मेरी कुर्ती कुछ इस तरीके की थी थी। तो इस तरीके से मैं ऊपर वाला पार्ट को पहले मैं कट करके अलग कर दूँगी। तो देखिए, यहाँ पे इस तरीके से हम जो स्लीव थी हमारी, पहले मैंने उसे स्लीव को खोल कर रख दिया और अब और अब ऊपर वाले पार्ट को मैंने यहाँ कट किया। यहाँ पे 14.5 इंच मैंने यहाँ पे इस तरीके से लिया है। दोनों साइड से इस तरीके से 14.5 इंच लेकर मैं एक सीधी कट लगा दूँगी, जिससे कि ऊपर वाला पार्ट अलग हो जाएगा इससे। और इस तरीके से हम कट कर लेंगे पहले ड्रेस को। और अब जो नीचे वाला एक्स्ट्रा पार्ट था उसे हम इस तरीके से, जो वाइट वाला पार्ट था पहले उसे कट करके अलग करेंगे और जो बीच का पार्ट बचा उससे हम स्लीव्स बनाएंगे, क्योंकि वो स्लीव मेरी काफ़ी टाइट हो गई थी। तो इस तरीके से जो हमारी पहली वाली स्लीव थी उसे ही मैं इस तरीके से रखूँगी और एक सीधी लाइन खींच लूँगी। इस तरीके से देखिए, मैंने सिंपल सीधी लाइन खींची और नीचे से भी इस तरीके से रख के कपड़े को कट कर लेंगे। यहाँ पे मैं देखिए 11 इंच का कपड़ा ले रही हूँ, ज़्यादा मैं यहाँ पे नहीं लूँगी। इस तरीके से रख के पूरे को मैं कट कर लूँगी। अब इस स्लीव को हम ऊपर वाले पार्ट में अटैच करेंगे। ऊपर वाले पार्ट में अटैच करने के लिए देखिए इस तरीके से ऊपर में हल्की सी गैदर हम देंगे, देखने में ये काफ़ी अच्छी लगती है। तो इस तरीके से कॉर्नर को हम पकड़ेंगे, यहाँ पे एक बॉल पिन लगाएंगे और जो हमारा दोनों का सेंटर पार्ट है उस पर भी हम बॉल पिन लगा देंगे। देखिए इस तरीके से साइड्स में मैंने बॉल पिन अटैच कर दी है, जिससे कि मुझे पता रहे कहाँ तक मुझे गैदर्स देनी है। तो इस तरीके से मैंने रख दी। और और अब दूसरा जो साइड है हमारा स्लीव का दूसरा साइड, उसमें भी इसी तरीके से मैं बॉल पिन लगा दूंगी। बॉल पिन लगाने के बाद जहाँ तक मुझे इस कपड़े को प्लेन रखना है वहाँ तक मैं बॉल पिन को लगाऊंगी। यहाँ पे देखिए तीन इंच तक मैंने यहाँ पर बॉल पिन लगाई है, दोनों साइड में ही सेम इसी तरीके से। और जो बीच वाला पार्ट होगा उसमें हम गैदर बैठाएंगे। देखिए इस तरीके से बॉल पिन लगा देंगे और गैदर बैठा के सिंपल इसमें हम सिलाई कर देंगे। सिलाई करने के बाद इसका लुक काफ़ी अच्छा आएगा। ऊपर से थोड़ी फुली फुली स्लीव लगेगी तो देखने में ये काफ़ी अच्छी लगेगी। मेरे चैनल पर इस तरीके की काफ़ी वीडियोज़ है, Art and craft की, होम डेकोर की भी चीज़ें मैं बनाती हूँ, तो प्लीज़ उसे भी आप चेक करें मेरे चैनल पर विज़िट करके। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और अभी तक ये video आपको कैसी लग रही है प्लीज़ इसे कमेंट में बताना ना भूलें। अच्छी लगे तो प्लीज़ video को लाइक करें और वीडियोस को शेयर करना भी ना भूलें।
ऊपर वाला पार्ट हमारा इस तरीके से रेडी हो जाएगा और नीचे वाले पार्ट के लिए मैंने यहाँ सिंपल दो मीटर का वाइट फैब्रिक लिया था क्योंकि मेरे पास सेम कलर की फैब्रिक नहीं मिल रही थी मुझे मार्केट में तो मैंने यहाँ पे वाइट कलर का फैब्रिक लिया है और फिर उसे मैंने डाई करवा लिया है ब्लैक कलर में पूरे ड्रेस को बनने के बाद। तो क्योंकि नीचे वाला जो पार्ट है उसका वीडियो मेरे पास नहीं है, वो गलती से डिलीट हो गई थी तो इस तरीके से मैं सिंपल बता दे रही हूँ। दो मीटर का फैब्रिक को मैंने बीच से कट करके गैदर्स बैठा दिए थे और बैठा के ऊपर वाले पार्ट में अटैच कर दी थी। जब ड्रेस पूरी बनेगी तो आपको देख के समझ में आ जाएगा कि वो किस तरीके का हुआ था। तो सिंपली इस तरीके से स्लीव हमारी रेडी है। स्लीव रेडी होने के बाद नीचे वाले पार्ट को भी हम इसमें अटैच कर देंगे। देखिए बनने के बाद इसका लुक कुछ इस तरीके का आ रहा है। सिंपल मैंने ऊपर की तरफ़ में गैदर्स बैठा दिए थे, जो एक्स्ट्रा पार्ट बचा था हमारी कुर्ती का उसे नीचे में इस तरीके से लगा दी थी, जिससे कि नीचे वाला पार्ट थोड़ा हेवी हो जाए। तो देखिए ये ड्रेस ऐसी भी काफ़ी अच्छी लग रही है, पर मैंने इसे ब्लैक कलर में कन्वर्ट किया है क्योंकि ये कलर मुझे ज़्यादा अच्छी नहीं लग रही थी। तो देखिए इस तरीके से प्लीट वाली बॉक्स वाली प्लीट मैंने यहाँ पे लगाई है और ऊपर वाला पार्ट में मैंने यहाँ पर कपड़े को डबल फोल्ड कर दिया था स्लीव को और अंदर में इलास्टिक वाली जो रबर आती है उसे अटैच कर दिया, जिससे कि यहाँ पर गैदर्स आ गई। तो देखिए इस तरीके से ये ड्रेस रेडी हो गई है। काफ़ी क्लिप मेरी यहाँ पर डिलीट हो गई थी, इसलिए पूरी क्लिप मेरे पास नहीं है। तो मैंने समझाने की कोशिश की है, बनने में ये काफ़ी इजी है। तो देखिए ड्रेस मैंने इसे ब्लैक कलर में डाई कर ली थी घर पर ही। तो बनने के बाद ये कुछ इस तरीके की आ रही है। अगर प्लीज़ वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे चैनल को। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you and bye.